विद्यार्थियों, आप देख रहे हैं 904 का सॉल्यूशन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके सॉल्यूशन को। काफ़ी अच्छा पेपर आया था, खुशी हुई कि मैंने जो क्वेश्चंस दिए थे उसमें काफ़ी क्वेश्चन इसमें देखने को मिले। चलो एमसीक्यू थोड़े से हटके पूछे गए, लेकिन फिर भी ये सिंपल पूछे गए हैं। तो यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन है इसको देखते हैं हम। तो पहला क्वेश्चन इसमें है, सामान्य शिक्षा किस कक्षा तक की जाती है या दी जाती है? तो सामान्य शिक्षा जो है आपका दसवीं तक होती है, तो अ ऑप्शन जो इसमें करेक्ट हो जाएगा। दूसरा जो क्वेश्चन है, मानक का अर्थ क्या है? मानक का अर्थ होता है स्टैंडर्ड। स्टैंडर्ड मतलब आप सीधा बोल सकते हैं मापदंड, ठीक है। तो मापदंड जो है इसका आंसर हो जाएगा अ, ठीक है। अब आते हैं प्रशासनिक नेतृत्व का अर्थ आपको बताना है। प्रशासनिक नेतृत्व का अर्थ मैं आपको ऑलरेडी नोट्स में दिया था मैंने, विद्यालय का उत्तम प्रबंध जो है प्रशासनिक नेतृत्व के अंतर्गत आता है। इसके बाद मॉडल क्लस्टर शाला बनाई गई, तो मॉडल क्लस्टर शाला जो है जन शिक्षा केंद्र स्तर पर बनाई गई है, जन शिक्षा केंद्र स्तर पर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम कब आरंभ किया गया? तो जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम सन 1992 में स्टार्ट किया गया, तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपका फर्स्ट का टेंथ ऑप्शन हो जाएगा। इसके बाद में सेकंड जो है नॉर्म्स का मतलब होता है स्टैंडर्ड। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा गया है मीनिंग ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव लीडरशिप तो बेस्ट मैनेजमेंट ऑफ स्कूल। और इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है मॉडल क्लस्टर शाला और स्कूल is established at, तो जन शिक्षा केंद्र लेवल। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है when did district primary education programme started, तो ये थी 1992। इसके बाद आते हैं हम फिलअप्स में। फिलअप्स जो है अच्छे इसमें ऑप्शंस दिए हैं, तो आपको जरूरत नहीं होगी टेंशन लेने की। आंगनवाड़ी में खाली स्थान आयु के बच्चे दर्ज होते हैं। अरे ऑप्शन देखते ही समझ में आ जाना चाहिए था तीन से छह, क्योंकि दो साल के तो बच्चे ढंग से चल भी नहीं पाते हैं, ठीक है साहब। तो तीन साल के बच्चे आएंगे इसमें, तीन से छह साल, तो three to three to six, ठीक है, तीन से छः, और इसको हिंदी में भी लिख सकते हैं तीन से छः ऐसे। चलो यहाँ पे ऑप्शन तो दिया गया है। इसके बाद अध्यापक शिक्षा परिषद में कुल खाली स्थान सदस्य होते हैं, तो इसमें होते हैं 41 सदस्य। कितने होते हैं? इकतालीस सदस्य होते हैं। कार्यालय को शिक्षा का नाड़ी संस्थान खालिस्तान ने कहा, तो ये रायबर्न ने कहा था, रायबर्न ने, ठीक है, रायबर्न ने कहा था इसको, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपका फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा। इसके बाद में सन 1975 को खालिस्तान के रूप में मिला मनाया जाता है, तो इसका क्या राइट आंसर होगा आप जरूर जानते हैं और आपने सभी ने सही भी किया होगा। तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा महिला वर्ष, यानी कि इंटरनेशनल वुमेन डे। तो यहाँ पे जो महिला वर्ष है ये आपका 1975, ठीक है। अब आते हैं भारतीय उच्च संस्थान, उच्च अध्ययन संस्थान आई आई ए एस खालिस्तान में स्थित है, तो भैया ये शिमला में स्थित है, ठीक है। तो इसका शिमला आंसर हो जाएगा। तो ये हो गए आपके आंसर्स फिलअप्स के। तो यहाँ पे जो मैं आपको आंसर जो बोल रहा हूँ उन आपने देख लिया होगा। तो यहाँ पर जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट है थ्री टू सिक्स ईयर्स, यहाँ पे फोर्टी वन, यहाँ पे रायबन, यहाँ पे वुमेन ईयर और यहाँ पे शिमला, ठीक है। अब आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारे देश में शिक्षा की सामान्य संरचना क्या है? तो हमारे देश में जो सामान्य संरचना है शिक्षा की वो आपको पता है, आपने देखा भी है और समझा भी है और आई थिंक पढ़ा भी होगा, लेकिन आपने नोटिस नहीं किया होगा तो बात अलग है, ठीक है। तो इसमें बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन पूछा था, केवल आपको जो है इसमें शिक्षा की संरचना लिख देनी थी, तो वो हो जाएगा हमारा ten plus two plus three, आप जानते ही हैं, ठीक है ना। तो हमारा हो जाएगा ten plus two plus three, ये है सामान्य संरचना। अच्छा, सामान्य बालक की बुद्धि लब्धि जो है कितनी होती है? ये तो यार सबने अच्छा किया होगा, सबने सही किया होगा, आई थिंक सो। तो यहाँ पे हम लिख देंगे ये 90 से लेकर के 110 तक जो है होता है। सामान्य बालक की पूछी है ना, तो सामान्य बालक के हिसाब से ही आपको आंसर देना है। अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, विद्यालय प्रभावशीलता से क्या आशय है? भैया विद्यालय प्रभावशीलता के बारे में कितने बार बताया गया है, आ, मैंने नोट्स दिया था उसमें भी लिखवाया था, फिर भी मैं आपको आंसर दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं विद्यालय प्रभावशीलता के बारे में, क्योंकि हमारे छोटे एक वाक्य में उत्तर देने तो ज़्यादा लिखना नहीं है, तो सबसे सामान्य अर्थ में हम बोलेंगे विद्यालय प्रभावशीलता जो है विद्यालय के लक्ष्य प्राप्ति के स्तर को दर्शाता है। यही विद्यालय प्रभावशीलता होती है जिसमें बालकों के विकास के लिए प्रधानाध्यापक और शिक्षक गणों द्वारा जो है अस मतलब असराहनीय प्रयास किए जाते हैं, मतलब बहुत अच्छे प्रयास किए जाते हैं, ठीक है। तो ये आप सिंपल सा लिख सकते हैं। अब आते हैं हम आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन के बाद में आपका ये क्वेश्चन आ गया, किस देश में सर्वप्रथम मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी? तो वो था आपका इंग्लैंड, ठीक है, वो था आपका इंग्लैंड। इसके बाद जो है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, इसमें आप हिंदी में इंग्लैंड लिख सकते हैं। माध्यमिक शिक्षा आयोग की नियुक्ति किसकी अध्यक्षता में की गई थी? तो माध्यमिक शिक्षा आयोग की जो है सीधा सीधा इसने पूछा क्या है वही आपको लिखना है, इससे ज़्यादा कुछ लिखने की आपको आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ पर जो हो जाएगा सीधा सीधा आंसर डॉक्टर डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी लिख दीजिए, बस इतना ही बहुत है, लक्ष्मण स्वामी, ठीक है। तो ये इनकी अध्यक्षता में इसकी माध्यमिक शिक्षा आयोग की नियुक्ति जो है की गई। तो ये हमारा आंसर हो गए one two three four five question के, ठीक है। अब आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो ये इंग्लिश में है क्वेश्चन। अब समावेशी शिक्षा के दो उद्देश्य नोट्स में ऑलरेडी बता चुका हूं मैं, जो मैंने नोट्स प्रोवाइड किया था उसमें उद्देश्य बताए थे, ठीक है। उसके बाद में कक्षागत संप्रेषण की शैक्षिक उपयोगिता लिखिए, तो इसकी शैक्षिक उपयोगिता आप अपने हिसाब से भी लिख सकते थे। कक्षागत संप्रेषण की शैक्षिक उपयोगिता क्या है? Educational utility, classroom communication effective बनाता है, अंडरस्टैंडिंग बढ़ाता है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो अपने हिसाब से लिख सकते हैं। इसके अलावा दल तैयार करने की चार विधियाँ लिखी है। देखिए ये वाला आ गया ना, मैंने कहा था 901 से 9056 तक के जो आपके पेपर होते हैं उन्हीं में से कुछ क्वेश्चंस घूम घूम के आते हैं। तो आप लोगों ने शायद ध्यान नहीं दिया होगा, अगर बच्चों ने अच्छे तरीके से पढ़ा होगा तो ये जरूर लिख दिया होगा, पहले भी मैं बता चुका हूँ इसके बारे में। इसका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें शिक्षक सम समाख्या कार्यक्रम के दो लक्ष्य लिखिए। थोड़ा सा क्वेश्चन जो है दे दिया अलग से। बाकी विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के क्षेत्रीय कार्यालय कहाँ है, या तो आप ये क्वेश्चन दे सकते, देख सकते थे या लिख सकते थे। उसके अलावा जो है आप आंसर लिख सकते थे। केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड के कोई दो कार्य जो है आपको लिख देने हैं, तो कोई भी आप दो कार्य इसके भी लिख सकते हैं। फिर भी मैं जनरल सा एक शिक्षक सम, का, समाख्या कार्यक्रम के दो लक्ष्य जो है आप आराम से अपने शब्दों में लिख सकते थे। इसका मेन उद्देश्य जो था वो सामाजिक आर्थिक कल्याण के बारे में शिक्षित करना, और दूसरा जो है इसमें आपका जो है दूसरों की मदद करना तथा उनकी भागीदारी को बढ़ाना, साथ ही साथ जो है शिक्षकों का सशक्तिकरण करना। ये सारे पॉइंट आते हैं, तो आप इसमें से कोई भी लिख सकते थे, ठीक है। ये तो ये क्वेश्चन जो आप आसानी से जो है अगर आपने पढ़ा होगा तो लिख सकते थे इसके आंसर को, ठीक है ना। अब आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के क्षेत्रीय कार्यालय कहाँ हैं? इसका मुख्यालय तो आप लिख देते नई दिल्ली है, ठीक है। मुख्यालय जो है आपका नई दिल्ली लिखना था आपको, ये तो मुख्यालय है। और इसके अलावा जो है इसके अनुदान आयोग के क्षेत्रीय कार्यालय, क्षेत्रीय भी पूछा है ना, तो क्षेत्रीय में आपका तो एक पुणे में है, ठीक है, पुणे में है। दूसरा जो है आपका वो भोपाल में ही है, और तीसरा जो है आपका वो हो जाएगा आपका गुवाहाटी में, ठीक है, गुवाहाटी में। एक चौथा जो हो जाएगा कोलकाता में, ठीक है, कोलकाता में। और उसके बाद आपका आ जाएगा एक हैदराबाद में, और इसके अलावा आपका बंगलूर, बेंगलोर बोल दो, बेंगलोर में, ठीक है, या बंगलुरु आजकल बोलते हैं बेंगलुरु, ठीक है। तो ये सारे के सारे आपको नाम लिखने थे, इसमें से एक आधा नाम कम भी लिखते तो भी चल जाता, लेकिन ये मेरे हिसाब से पूरे नाम ही आपको लिखने होते हैं, ठीक है ना। तो ये सारा आंसर है आपका। केवल आप नई दिल्ली लिखते तो ये केवल आपका मेन हेड ऑफिस का एड्रेस होता। नई दिल्ली जो है मेन हेड ऑफिस है, लेकिन यहाँ पे क्षेत्रीय कार्यालय पूछा है इसने, ध्यान रखना रीजनल ऑफिसेज पूछा है। रीजनल ऑफिसेज जो है आपका पुणे में भी है, भोपाल में है, गुवाहाटी में है, कोलकाता में है, हैदराबाद में, बेंगलोर में, इन सभी जगह पे है। तो इन सभी जगह का नाम आपको लिख देने थे, तो आपका जो सॉल्यूशन है वो कंप्लीट हो जाता।
क्लियर हुआ आपको? अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड के कोई दो प्रमुख कार्य जो है आपको बताने हैं। दो प्रमुख कार्य को आपको बताना है। इसमें पहला तो आप बता सकते थे कि इसका सीधा सीधा शैक्षिक विकास और उसको प्रसार करना, ठीक है। दूसरा जो है शिक्षा संबंधी जितने भी नेतृत्व है वो नेतृत्व प्रदान करना। उसके अलावा तीसरा जो हम लिख सकते थे शिक्षा संबंधी जितने भी समस्याएं हैं उनका निवारण करना। उसके अलावा हम लिख सकते हैं केंद्रीय और राज्य स्तर पर सरकार के द्वारा जो भी कठिनाइयां प्रस्तुत की जाती है उनका निवारण करना। तो ये सारे के सारे काम इसके आते हैं। मैंने चार बता दिए, इसमें से केवल आप दो लिख देते तो दो नंबर आपको मिल जाते। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, विद्यालय संस्कृति के सर्जन में प्रार्थना सभा की भूमिका जो है आपको बतानी है। अब ये बड़ा क्वेश्चन आ गया है। अब जब बड़ा क्वेश्चन आता है तो जानते ही आप इसको डिटेल में लिखना होता है कि इसकी संस्कृति सर्जन में विद्यालय प्रार्थना की क्या भूमिका है। और प्रार्थना की मैंने भूमिका बताई थी कि क्या होती है। अगर आप उस प्रार्थना की भूमिका को भी लिख देते तो भी आपको पूरे पूरे मार्क्स मिल जाते हैं, क्योंकि प्रार्थना जो है किसी भी विद्यालय का एक ऐसा अंग है या ऐसा जो हम कह सकते हैं कार्यक्रम है जो शैक्षिक, सामाजिक, मानसिक और सांस्कृतिक स्तर पर जो है बहुत बड़ी भूमिका निभाता है, ठीक है। उसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में आप बताए थे तो भी आप आसानी से जो है इसको इसमें कुछ ना कुछ आपको नंबर मिल जाते हैं। लेकिन देखो हमेशा जब भी कोई क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो उसके बारे में थोड़ा बहुत जो भी आपको आइडिया है लिख देना है, क्योंकि आपका यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग आईआईटीज़ की तरह नहीं चलती है। नीट नहीं दे रहे हो आप, ठीक है, आप जी नहीं दे रहे हो, वो बड़ी बहुत बड़े बड़े एग्जाम हैं उनमें नेगेटिव मार्किंग होती है। इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। अगर आप गलत भी करोगे तो क्या होगा, आपको जीरो ही मिलेगा। पहले ही भी जीरो मिल रहा था और अभी भी जीरो मिल रहा है, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। इसके बाद में जो इसके और पार्ट में पूछा गया है, शिक्षा के साधन के रूप में घर परिवार की भूमिका का वर्णन कीजिए। तो शिक्षा के साधन के रूप में घर और परिवार जो है ये मान सकते हैं कि वो पहले संस्थान है, ठीक है ना। हम कह सकते हैं घर को अति आवश्यक शिक्षक संस्थान के रूप में माना जाता है। यहाँ पर घर या परिवार को सबसे महत्वपूर्ण शिक्षक संस्थान के या शिक्षा संस्थान के रूप में माना जाता है। और यहाँ पर जो माता होती है परिवार में, उनको सबसे सच्ची शिक्षा का स्रोत माना जाता है, ठीक है। और आप और भी फिर डिटेल में आप बहुत सारी चीज़ें इसमें अपने हिसाब से भी लिख सकते थे और इसमें पूरे मार्क्स मिलते हैं, क्योंकि ये जो है आपके बेस्ड, आपके नॉलेजेबल लर्निंग के ऊपर पूछा गया है, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है यहाँ पे, कक्षा प्रबंध में आने वाली समस्याएं लिखिए। देखिए मैंने ये भी आपको क्वेश्चन जो है करवाया था कि कक्षा प्रबंध में कौन-कौन सी समस्याएं आ सकती हैं, क्लासरूम जो है मैनेजमेंट में कौन-कौन सी प्रॉब्लम आ सकती है। तो देखो शैक्षिक वातावरण का निर्माण जो है उसमें अगर समस्या आती है तो उसमें समस्या आती है, शैक्षिक वातावरण के निर्माण में समस्याएं आ सकती है, ठीक है। और जो है बच्चों के बीच में समस्याएं, मतलब समन्वय विस्थापित करने में प्रॉब्लम आ सकती हैं, अनुशासनहीनता जो है ये आपको देखने को मिल सकती है, ठीक है।
और उसके अलावा और भी अपनी मर्जी से जो आप एक दो वर्ड्स लिख करके उसको डिस्क्राइब कर सकते थे। और यहाँ पे पाठ्येतर एवं पाठ्य सहगामी क्रियाओं में शिक्षक की भूमिका जो है वो क्या होनी चाहिए वो आप इसमें लिख सकते थे। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें शैक्षिक नेतृत्व के महत्व लिखिए। मैंने नेतृत्व बताया था, वो भी शैक्षिक नेतृत्व के ही रूप में बताया था। अगर आपने उसको करा पढ़ा था तो आपने जरूर इसके बारे में लिखा होगा। परिवर्तन प्रबंध की प्रक्रिया क्या हो सकती है, या तो आप ये कर सकते थे। बहुत ही सिंपल सा है। मैंने आपको एक क्वेश्चन स्पेशल करवाया था, प्रधानाचार्य के या शाला प्रबंधक के प्रमुख कार्य लिखिए, तो मैंने आपको ये क्वेश्चन करवा दिया था। तीन नंबर यहाँ से भी आप केवल तीन चार पॉइंट लिख देते तो आप मेन फंक्शंस जो है, देखिए मेन फंक्शंस तो बहुत सारे हैं, लेकिन आपको चार पाँच तीन नंबर के हिसाब से चार पाँच पॉइंट लिख देने थे तो मेन फंक्शंस जो है इसमें हो जाता। मैं ऑलरेडी इसका आईएमपी क्वेश्चंस में आपको दे चुका था। तो आपने अगर आईएमपी आप ढंग से पढ़ते हो ना, ध्यान से पढ़ते हो, आपने जो पढ़ लिया वो तो ठीक है, और जो हम आईएमपी दे रहे हैं अगर उसको आप ध्यान से पढ़ते हो तो बहुत सारे क्वेश्चंस उनमें से आते हैं। आप बस विशेषकर आपके माइंड में वो फीड नहीं रहते हैं, आपका माइंड जो है वो धुंधला जाता है क्वेश्चन देखते ही। तो थोड़ा सा जो होपलेस है, नर्वसनेस है, क्लास जब एग्जाम में बैठते हो पेपर देखते ही, वो चीज़ें छोड़ दो, आराम से समझो पेपर को और रिलैक्स होके आप जो है एग्जाम दो, तभी जाके आपका जो है रिजल्ट सुधर पाएगा। विषयगत क्षेत्र में शिक्षा शास्त्रीय नेतृत्व की विशेषताएं लिखिए, तो इसमें आप अपने नेतृत्व के हिसाब से लिख सकते थे। शिक्षा शास्त्री की यानी शिक्षा में नेतृत्व क्या है वो आप बता सकते हैं। मैंने एक क्वेश्चन आपको बताया था, केंद्रीय विद्यालय क्या है, केंद्रीय विद्यालय के उद्देश्य, पूरा का पूरा सेम क्वेश्चन बताया था मैंने। ये आ गया सीधा का सीधा। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड जो है ये भी आप जानते हैं, ये नॉर्मल क्वेश्चन है, ये तो आप बता ही सकते हैं। मैंने ये क्वेश्चन आपको करवा दिया था। इसके अलावा एक और क्वेश्चन करवाया था, वो उसको भी यहाँ पे दिया गया है। राज्य शिक्षा केंद्र के कार्यों का वर्णन कीजिए, ये भी मैंने करवाया था अपने आईएमपी में, ठीक है। उसके बाद में मदरसा बोर्ड, ये थोड़ा सा मैंने नहीं करवाया था क्योंकि केंद्रीय विद्यालय और एनसीईआरटी के कार्य दो चीज़ें बताई थी मैंने। तो यहाँ पे मदरसा बोर्ड चाहे तो आप लिख सकते थे, मैंने केंद्रीय विद्यालय के बारे में एनसीईआरटी का भी बताया, एनसीईआरटी के बारे में भी बताया था और इसके भी उद्देश्य और कार्य बताए थे। आपने शायद पता नहीं कितना पढ़ते हो और कैसे पढ़ते हो मुझे नहीं पता, लेकिन मैंने जितने भी आपको क्वेश्चंस दिए थे उसमें से काफ़ी क्वेश्चंस यहाँ पे आते हैं। जिला शिक्षक एवं प्रशिक्षण संस्थान के उद्देश्य, डीआईईटी के उद्देश्य मैंने बताया था और छोटे में भी बताया था डीआईईटी क्या है, इसके उद्देश्य क्या है, ये पूछता है, ठीक है। और न्यूपा जो है इसका पूरा नाम लिख करके इसके कार्यों का वर्णन आपको कर देना था। शिक्षक शिक्षा विद्या महाविद्यालय जो है सीटीई की भूमिका का आपको वर्णन करना है। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन आता है, नवोदय विद्यालयों की प्रमुख विशेषताएं, ये भी क्वेश्चन मैंने कराया था। आप नोट्स उठाकर जो जो मैं बोल रहा हूँ वो सारे क्वेश्चंस आप उस नोट्स में देख सकते हैं जो मैंने आईएमपी दिया था आपको। आईएमपी पता नहीं आप किस हिसाब से पढ़ रहे हो, अगर जो बच्चे सही से पढ़ रहे हैं उनको तो कोई दिक्कत ही नहीं आ रही है। केंद्रीय विद्यालय और नवोदय विद्यालय में अंतर है भाई, जब आपको केंद्रीय विद्यालय पता है, नवोदय विद्यालय मैंने बताया था, दोनों में आप अंतर लिख सकते थे। तो आप चाहे तो ये लिख सकते थे, ये लिख सकते थे, आपके पास दोनों ही ऑप्शन सही थे। नवोदय विद्यालय भी मैंने बताया था, केंद्रीय विद्यालय भी बताया था, ठीक है। उसके अलावा मैंने एनसीईआरटी बताया था। तो हर चीज़ तो बताया है आपको। और आपका विद्यालय प्रभावशीलता के सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। विद्यालय प्रभावशीलता को पूरा का पूरा मैंने दिया था कि भैया ये चीज़ तो आपको आएगी आएगी, इसको थोड़ा ध्यान से देख लेना। शाला प्रबंध में शिक्षक की भूमिका, ये पूरा का पूरा क्वेश्चन एज इट इज दिया था, पांच पांच नंबर के बड़े बड़े क्वेश्चंस तो मैंने आपको दिए थे, आपने अच्छे तरीके से लिखा होगा, मुझे पूरा विश्वास है। इसके बाद जो है आपका बालिका शिक्षा को सविस्तार समझाइए। बालिका शिक्षा, अभी देखिए इस बार जो है मैंने आपको एक और क्वेश्चन दिया था, सर्व शिक्षा अभियान का विस्तार से समझाइए, इसके ऊपर नोट्स भी पूछा जाता है, तो मैंने सर्व शिक्षा अभियान जो है इसके ऊपर एक नोट्स दिया था, उसको अगर आपने पढ़ लिया होगा और उसको लिख दिया होगा और थोड़ा बहुत अपनी तरफ से भी जोड़ दिया होगा तो यहाँ पे भी पाँच नंबर आपको मिल जाने हैं। तो कुल मिला के इस क्वेश्चन पेपर में बड़े बड़े सारे धराशायी क्वेश्चन जो हैं आए हुए हैं नोट्स से। अगर नोट्स आपने बहुत आराम से सावधानी से डिटेल में पढ़ा था, क्योंकि आपको समय मिला था तीन दिन, ठीक है, जिस दिन आपका एग्जाम खत्म हुआ था उस दिन, फिर आपको उसके बाद में आपको मिला था सैटरडे, ठीक है, उसके बाद में आपका संडे और देन आपका मंडे को एग्जाम था, ठीक है, मंडे को एग्जाम है और आपका फ्राइडे को जो है पेपर हुआ था। तो फ्राइडे के दोपहर के बाद, फ्राइडे से लेके सैटरडे संडे तीन दिन कंटिन्यूअस आपको टाइम मिला था। उस वीडियो के माध्यम से मैंने ये बताया था कि आपके पास बहुत समय है, अच्छे तरीके से तैयारी करना और आपका रिजल्ट जो है बेहतरीन हो पाएगा। तो ये सारे क्वेश्चंस थे, इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने बताए थे जो आए हुए हैं, ठीक है। आप चाहें तो उसको नोट्स को उठा सकते हैं, लेकिन अभी कोई फायदा नहीं होगा, लेकिन फिर भी जो बच्चे तसल्ली करना चाहते हैं वो देख सकते हैं। आई होप कि इस वीडियो से आपने अपने आंसर्स को मैच कर लिया होगा और आप लोगों ने अच्छा ही पेपर किया होगा। Thank you very much, have a good day.